Good morning friends, welcome to my new episode Sachin talekar vlog. आज हम बात करेंगे pr और citizenship हम Jamaica के लिए कैसे अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले हम जान लेते हैं Jamaica कहाँ पे पड़ता है। Jamaica is an island country in Caribbean Sea. Capital है किंगस्टन, ठीक है। ऑफिशियल लैंग्वेज है इंग्लिश। पॉपुलेशन है Jamaica की 29 टू 30 लाख अबव। करेंसी है जमैकन डॉलर, ठीक है फ्रेंड्स। और अभी हम आते हैं इसके रूट पे। तो मुंबई से एम्स्टर्डम, एम्स्टर्डम से Barbados with K L M airlines, Barbados से Trinidad and Tobago, Trinidad and Tobago to Kingston Jamaica on inter Caribbean airlines, Caribbean airlines से भी आप जा सकते हो, ठीक है। वहाँ की डोमेस्टिक एयरलाइंस उसे कहते हैं, ठीक है। तो ये रूट बनता है। अभी हम डायरेक्टली आते हैं pr और citizenship कैसे अप्लाई कर सकते हैं, कैसा प्रोसेस है, क्या प्रोसेस है, वो जान लेते हैं, ठीक है। अगर आप Jamaica में हो on a visa, tourist visa या फिर बिजनेस visa पे, तो हम पहले बात करते हैं न्यूट्रलाइजेशन किस तरह से हम उसे अप्लाई कर सकते हैं, कितने साल के बाद हम अप्लाई कर सकते हैं, ठीक है। तो पहले तो आपको कंटिन्यूस थ्री इयर्स तक आपको रहना पड़ेगा Jamaica में फॉर परमानेंट रेसिडेंसी के लिए, pr उसे कहते हैं, ठीक है। तो थ्री इयर्स कम से कम आप Jamaica में रहोगे तो आप pr के लिए एलिजिबल हो जाते हो, ठीक है। और उसके बाद आप और दो साल रहते हो, फाइव इयर्स टोटल हो जाते हैं आपको। तो मिनिमम फाइव इयर्स है आपको citizenship के लिए अप्लाई करने के लिए एलिजिबल आप हो जाते हो आफ्टर फाइव इयर्स। कम से कम आपको पाँच साल तो होना चाहिए Jamaica में, तो आप अप्लाई कर सकते हो फॉर citizenship के लिए, ठीक है। तो ये तो हो गया neutralisation by investing our time. आप अपना टाइम इन्वेस्टमेंट करके वहाँ पे Jamaica में तीन साल में pr और फाइव फाइव इयर्स में आप citizenship के लिए अप्लाई कर सकते हो। अभी हम आते हैं मैरिज पे। अगर हम वहाँ पे जाते हैं जॉब पॉइंट ऑफ व्यू से और हम वहाँ की कोई लोकल गर्ल से शादी कर लेते हैं, ठीक है, तो वो कितना टाइम लगता है, तो मैं बता दूँ आपको, आपको क्या twenty four months, twenty four months में आप अप्लाई कर सकते हो, एलिजिबल हो जाते हो आप citizenship के लिए, ठीक है। तो आप ट्वेंटी फोर मंथ्स के बाद आप, आपका जो प्रोसेस है आफ्टर मैरिज, शादी करने के बाद आप अपना एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट कर दीजिए, कर दीजिए इमिग्रेशन ऑफिस में, तो वहाँ पे आप अप्लाई, अप्लाई वहाँ से आप अप्लाई कर सकते हो, ठीक है। तो वो टाइम लेगा आपका ट्वेंटी फोर मंथ्स लेगा वो प्रोसेस फुल कंप्लीट होने के लिए। तो आप पकड़ लीजिए टू इयर्स आपके लग जाएंगे आफ्टर मैरिज, शादी करने के बाद ट्वेंटी फोर मंथ्स वो एप्लीकेशन प्रोसेस में होगा, या उससे कम भी थोड़ा हो सकता है या उससे थोड़ा ज़्यादा भी लग सकता है, इस depend upon totally on immigration के ऊपर है, ठीक है फ्रेंड्स। तो न्यूट्रलाइजेशन थ्री इयर्स pr के लिए, फाइव इयर्स हो गया citizenship के लिए। अगर आप कोई लोकल लड़की से वहाँ पे शादी करते हो तो ट्वेंटी फोर मंथ्स मिनिमम आप पकड़ के चले और मैक्सिमम उससे ज़्यादा भी हो सकता है, ठीक है फ्रेंड्स। तो दो साल आप पकड़ के चले अगर आप किसी लड़की से शादी करते हो तो। थर्ड है रिटायरमेंट लाइफ, जो रिटायरमेंट लाइफ के लिए है।
कि अगर आप इंडिया में हो और आपको Jamaica जाना है, रिटायरमेंट लाइफ वहाँ पे स्पेंड करनी है, तो वो एक प्रोसेस है, तो वहाँ पे आप जा सकते हो। तो सिमिलर प्रोसेस है, थ्री इयर्स फोर इयर्स के बाद आप pr के लिए अप्लाई कर सकते हो, एलिजिबल हो जाते हो, और आफ्टर फाइव इयर्स के बाद आप citizenship के लिए। तो ये हो गया बाय रिटायरमेंट, अगर आप रिटायरमेंट लेते हैं तो। उसके बाद आता है इसका इन्वेस्टमेंट का। अगर आप इन्वेस्टमेंट्स करते हो वहाँ पे तो उसका भी सिमिलर प्रोसेस है, सिमिलर थ्री इयर्स के बाद pr और फाइव इयर्स के बाद citizenship के लिए। थोड़ा उससे कम भी लग जाएगा अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं तो। तो फाइव के जगह पे फोर इयर्स में भी आपको citizenship मिल सकती है, थ्री इयर्स में भी मिल सकती है, डिपेंड्स, ठीक है, इज डिपेंड्स अपॉन इमिग्रेशन, ठीक है फ्रेंड्स। तो यही था आपको मुझे बताना था pr और citizenship प्रोसेस Jamaica का, ठीक है। तो और कुछ भी क्वेरीज होगी तो प्लीज़ कॉल मी, मैसेज में, I will definitely help you. तो अभी के लिए इतने, मिलते हैं मेरे नेक्स्ट एपिसोड में। Sachin talekar vlog, have good one, bye, take care, bye.